संवेदनशीलता के साथ प्रतिपक्ष की बात को सुनेंगे तो हम सदन चलाने में पूरा सहयोग करेंगे। एक ने मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री का सपना दिखा दिया, उनका सपना टूट गया, तो जो मुख्यमंत्री का सपना देखे थे इनको ठेलने में लगे हुए हैं।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। बिहार विधानसभा का बजट सत्र 27 फरवरी से शुरू होगा। ऐसे में इस बजट सत्र में हंगामा करने के पूरे मूड में दिख रही है विपक्षी पार्टी बीजेपी। नेता विरोधी दल विजय सिन्हा साफ साफ कह रहे हैं कि अगर जवाब नहीं मिला तब तो फिर जन सरोकार के मुद्दे जो हम सदन में उठाएंगे तब तो फिर परेशानी होगी सत्ता पक्ष को, वो जवाब दें। वहीं कल महागठबंधन की बड़ी रैली होनी है। क्या नीतीश कुमार के पीएम बनने का सपना चकनाचूर हो गया है? विजय सिन्हा क्या कर रहे हैं? तेजस्वी यादव को क्या सत्ता सौंपेंगे नीतीश कुमार? विजय सिन्हा बिहार विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष क्या कुछ कह रहे हैं, जरा सुनिए।
आज दलीय नेताओं की बैठक थी और दलीय नेताओं की बैठक में विपक्ष सकारात्मक भूमिका निभाएगी हमने कहा है। हमने कहा है, हमारे सत्ता पक्ष के लोगों ने कहा कि मर्यादा का पालन हो, तो हमने कहा कि आचार समिति का रिपोर्ट सदा सभा पटल पर रखें। तीन तीन विशेषाधिकार कमेटी का जो रिपोर्ट है, खास करके एम के सी एल में जो हजारों करोड़ की घोटाला है, उसको सभा पटल पर रखें, जिसको आपने बार बार हमने मांग किया है और आपने नहीं रखा है, तो सदन शांति से चलेगा। जहरीली शराब से हुई मौत में जो अनाथ और विधवा है उसको मुआवजा और रोजगार का अवसर मिले, अपराधियों की गोली से जो मर रहे हैं उसको मुआवजा मिले, अपराध और भ्रष्टाचार पर लगाम लगाए, ये तमाम विषय पर आप वाद विवाद कराएंगे, संवेदनशीलता के साथ प्रतिपक्ष की बात को सुनेंगे तो हम सदन चलाने में पूरा सहयोग करेंगे।
नहीं, उनका कहना है कि सर सिर्फ आप लोग हंगामा करते हैं।
मैंने कहा कि प्रतिपक्ष जनता की आवाज़ को सरकार तक पहुंचाना सदन के माध्यम से हमारी जिम्मेवारी है। एक प्रतिपक्ष की भूमिका हमेशा एक प्रहरी के रूप में जनता की आवाज़ को सदन से सरकार तक पहुंचाने का है और वो कार्य में कहीं कोताही नहीं होगी।
की रैली है पूर्णिया में, वो लोग शंखनाद कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर अमित शाह भी आ रहे हैं पटना में, कैसे देखते हैं इसे?
देखिए, ये महागठबंधन है कि महाठगबंधन है। एक दूसरे को ठगने के लिए, एक दूसरे के कुर्सी प्राप्त करने के लिए, किन्हीं को प्रधानमंत्री जी का सपना, किसी को मुख्यमंत्री जी का सपना, कोई पाँच पाँच विभाग के मलाई खाने का सपना, कोई मलाई के लिए नए मंत्रालय का सपना, ये तमाम जो विभेद है, जो इनके अंदर में ये बहुत बड़ी विभेद और खाई बनी हुई है, विचारों का समागम नहीं है, सिद्धांत विहीन जमघट हुआ है, तो ऐसे लोग को बिहार की जनता समझती है। इसीलिए अपने मंत्री के द्वारा विवादित बयान दिला करके तुष्टीकरण की राजनीति में भीड़ इकट्ठा करना चाहते हैं।
जनता इनको नकार चुकी है।
ताजपोशी के लिए हंगामा हो रहा है।
तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि सीएम बनाने के लिए।
विधायक आरजेडी के बोल रहे हैं कि होली के बाद।
अब तो हम तो कहे कि महाठगबंधनों की जमात है। एक ने मुख्यमंत्री को प्रधानमंत्री का सपना दिखा दिया, उनका सपना टूट गया, तो जो मुख्यमंत्री का सपना देखे थे इनको ठेलने में लगे हुए हैं कि जल्दी से कुर्सी खाली करिए। अब कुर्सी पकड़े हुए हैं, वो ठेलने में लगे हैं, कह रहे हैं कि हड़बड़ी नहीं है। अरे ये जनादेश आपको थोड़े मिला था, चोर दरवाजा से आके बैठे। ये जनादेश तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को मिला है और साथ साथ दल के गठबंधन है, महागठबंधन। तो चलिए चुनाव में लड़ करके जनादेश लेके आइए, सरकार बनाइए, क्यों घबरा रहे हैं? लेकिन हिम्मत नहीं है, ये इस जनादेश इनका नहीं है। चोर दरवाजा से सत्ता में बैठ करके ये मुख्यमंत्री का सपना बेकार में दिख रहा है।
तो विजय सिन्हा ने क्या कुछ कहा आपने सुना है, चाहे वो विधानमंडल के बजट सत्र को लेकर हो या फिर महागठबंधन की इस महारैली को लेकर हो जो कि पूर्णिया में आयोजित है। कल महागठबंधन की महारैली होनी है और अमित शाह केंद्रीय गृह मंत्री भी कल पटना आ रहे हैं। तो ऐसे में कल खूब बयानों के तीर चलेंगे, उन तमाम बयानों से आपको अवगत कराएंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। धन्यवाद।